नमस्कार दोस्तों दोस्तों बात करते हैं आज बिहार की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण काम की खबरें, क्योंकि अभी बिहार के अंदर काफ़ी बड़े बड़े फैसले देखने को मिले हैं। साथ ही साथ आपको मैं बता दूं बिहार के मौसम में भी कुछ बदलाव देखने को मिला है और सबसे बड़ी बात बिहार के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी है, जी हाँ, उसके लिए भी काफ़ी चीज़ों के लिए ऐलान लिया गया है बिजली के लिए। तो सारी खबरों को विस्तार से जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की सबसे पहली बड़ी महत्वपूर्ण खबर से। जी हाँ, बिहार के वेदर अपडेट की बात कर लेते हैं। बदलने वाला है मौसम का मिजाज, आज पटना में छाए रहेंगे बादल, इन जिलों में गरज चमक को लेकर अलर्ट जारी। जी हां, आपको बता देना चाहते हैं पटना के अंदर, जी हां, पटना और आसपास के इलाकों में बादल छाए रहेंगे। उत्तरी भागों के लिए एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना। पटना में आज अधिकतम सत्ताईस पॉइंट जीरो और न्यूनतम चौदह पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान रहने का अनुमान है। साथ ही साथ आपको बता दूं कि प्रदेश के रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद एवं गया जिले में एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन और वज्रपात की चेतावनी भी जारी की गई है। चलिए इसी के साथ बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर। पीएम मोदी ने दी बिहार को सबसे बड़ी सौगात, इन तैंतीस रेलवे स्टेशनों का होगा कायाकल्प, मिलेगी वर्ल्ड क्लास सर्विस। जी हां, पीएम मोदी ने अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत अभी तक पांच सौ चौवन रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास किया है। और सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि सत्ताईस राज्यों में फैले इन रेलवे स्टेशनों का लगभग उन्नीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत के साथ उन्हें पुनर्विकास किया जाएगा। और आप सबको पता है अगर पुनर्विकास होगा तो वाकई में और अच्छे से रेलवे स्टेशन आपको देखने मिलने वाले हैं। चलिए इसी के बाद बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर। अगली खबर निकल कर आ रही है राजनीति से। नीतीश कुमार पर लगातार हमला बोल रहे हैं तेजस्वी, कहा थके हुए हैं सीएम से संभल नहीं रहा है बिहार। जी हां, आप सबको बता दें कि जन विश्वास यात्रा पर निकले तेजस्वी यादव ने कहा है कि सत्रह महीने में हमने पांच लाख लोगों को सरकारी नौकरी देने का काम किया है और यदि और समय मिल जाता तो दस लाख लोगों को नौकरी दिला देते और अपना वादा जो बोलते हैं उसे पूरा करके रहेंगे और हमारे में दम है इसलिए अपना वादा पूरा कर कर ही दम लेते हैं। चलिए बात करते हैं उसी के बाद अब अगली बड़ी खबर, बालू के अवैध खनन पर कैसे लगेगी लगाम, नीतीश सरकार ने बनाया खास प्लान। जी हां, आपको बता दें कि बिहार के अंदर बालू का जो अवैध खनन होता है उसे रोकने के लिए राज्य के आठ जिलों में अस्थायी पोस्ट बनेंगे और इन स्थानों पर सी सी टी वी कैमरे भी लगाए जाएंगे। जी हां, उसी के साथ इसका जो कंट्रोल यूनिट संबंधित अनुमंडल है या फिर जिला कंट्रोल रूप में। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर, बिहार की लोकसभा सीटों का हाल। उन्नीस सौ चौरासी के बाद कभी नहीं लौटी कांग्रेस, बक्सर अब भाजपा का गढ़। जी हां, बिहार की बक्सर लोकसभा सीट कभी कांग्रेस का गढ़ हुआ करती थी, लेकिन अब इस सीट पर भाजपा का कब्जा हो गया। पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी के करीबी लाल मुनि चार बार सांसद चुने गए थे। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर, बिहार के लैंड न्यूज के बारे में। जी हां, पुश्तैनी जमीन नहीं बेच सकेंगे भूस्वामी, बिहार सरकार ने लगा दिया है नया कानून। जी हां, आपको बता देना चाहता हूं कि एक नया कानून आ गया है, अब पुश्तैनी जमीन अगर कोई बेचना चाहता है तो वो नहीं बेच पाएगा। आपको बता देना चाहता हूं कि ये जो नया नियम लागू हुआ है इसमें सबसे बड़ा जो नुकसान होगा, जो लोग भूमाफिया होते थे, यानी कि बात करें जो कि कब्जा कर लेते थे या फिर जमाबंदी पूर्वजों के नाम से चल रही थी, पूर्व में एल पी सी भी आसानी से बन जाता था, साथ ही भूमि का निबंधन भी धड़ल्ले से हो जाता था। तो इस प्रकार की जितनी भी भूमाफिया हैं उनको जमीन बेचने के लिए आसानी होती थी, लेकिन वो अब ये चीज़ नहीं कर पाएंगे। परिवार के दूसरे सदस्य को भी भूमि बेच देते थे, जिस कारण से भूमि विवाद होता रहता था। अब नई व्यवस्था के अनुसार भू माफिया या फिर भूस्वामी को तय करना होगा कि उनकी भूमि है तो जमाबंदी भी उन्हीं के नाम से कायम हो। तो वाकई में एक अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है, एक अच्छी पहल है। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर, सक्षमता परीक्षा नौ जिलों में आज से छह मार्च तक। जी हां, बिहार में अतिथि शिक्षकों की स्थायी नियुक्ति बतौर विशिष्ट शिक्षक के रूप में करने के लिए राज्य भर में शिक्षक सक्षमता परीक्षा का आयोजन हुआ है और यह परीक्षा छब्बीस फरवरी से शुरू होगी और यह परीक्षा नौ जिलों के बावन केंद्रों में आयोजित की गई है। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर, के के पाठक ने बिहार में विशेष छात्रवृत्ति पर लगाई मुहर, फैसले से पहले इन विद्यार्थियों को होगा लाभ। आपको बता देता हूं किन किन बच्चों को मिलेगा लाभ और कितने कितने रुपए दिए जाएंगे। जी हां, बिहार के जो मेधावी विद्यार्थी है पढ़ाई के अंदर अपना बहुत अच्छी रुचि रखते हैं और विदेश में पढ़ाई करने के लिए विशेष छात्रवृत्ति मिलने वाली है और उच्च शिक्षा में नवाचार और शोध को बढ़ावा देने के लिए इसके लिए शिक्षा विभाग ने दो हज़ार चौबीस पच्चीस के स्टेट लेवल फेलोशिप देने की योजना शुरू की गई है। अब इसमें आपको बता देते हैं फेलोशिप स्कीम पर जो सालाना पाँच से आठ करोड़ रुपए का खर्च होगा ऐसा बताया जा रहा है और इसमें सभी विषयों में प्रत्येक वर्ष बिहार से चार सौ से पाँच सौ मेधावी विद्यार्थियों को पी एच डी करने के लिए फेलोशिप दी जाएगी। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। अगली बड़ी खबर आ रही है बिहार में भीषण सड़क हादसा, नौ लोगों की मौत, सीएम नीतीश ने जताया शोक। जी हां, बिहार के कैमूर जिले के मोहनिया क्षेत्र कैमूर जिले मोहनिया क्षेत्र में एक सड़क हादसा हुआ जिसमें नौ लोगों की मौत हो गई। और सबसे बड़ी बात आपको बता दूं, तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में स्कॉर्पियो और बाइक के आने से दर्दनाक हादसा हुआ है। मौके पर पुलिस टीम भी पहुंची है और साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि भोजपुर गायक छोटू पांड्या सहित नौ लोगों की सड़क हादसे में मौत हुई है। रविवार को रात को भीषण हादसा हुआ। ये जो हादसा हुआ था वो रविवार को हुआ था। स्कॉर्पियो रोड के दूसरी ओर जाकर गिर गई और कंटेनर से टकरा गई। इस हादसे में जितने भी लोग थे उसके अंदर नौ लोगों की मौत हो गई और उसके बाद बताया जा रहा है कि उसमें मरने वालों में बक्सर जिले के भोजपुरी सिंगर छोटू पांड्या भी शामिल थे। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। अगली खबर निकल कर आ रही है, एन डी ए सरकार बनने के बाद गृह मंत्री पहली बार आएंगे बिहार, पांच की जगह नौ मार्च को पहुंचेंगे पटना, एक साल में छह बार आ चुके हैं अमित शाह। जी हां, आप सबको बता देना चाहते हैं कि गृह मंत्री अमित शाह बिहार में एन डी ए सरकार बनने के बाद पहली बार आने वाले हैं और गृह मंत्री अमित शाह जी हां गृह मंत्री अमित शाह के इस दौरे को लेकर काफी तैयारियां भी शुरू हो गई है और इसी बीच अमित शाह के पटना आगमन की तारीख बदल दी गई। पहले बताया जा रहा था कि पांच मार्च को आने वाले हैं, लेकिन अब नए कार्यक्रम के तहत नौ मार्च को पटना में आएंगे और नौ मार्च को पटना पहुंचकर लोकसभा चुनाव को लेकर बी जे पी वोट बैंक को मजबूत बनाने वाली। बड़ी खबर, लात घूसे थप्पड़ सब चल गए, मोतिहारी में बी पी एस सी शिक्षकों से भिड़ गए के के पाठक के अधिकारी, क्या हुआ है पूरा मामला? जी आपको बता दें, मोतिहारी जिले का डाइट सेंटर उस वक्त जंग का मैदान बन गया जब बी पी एस सी के शिक्षकों और के के पाठक के अधिकारियों के बीच में एक आपस में भिड़त हो गई और जमकर लात घुसे और चप्पल चले। पुलिस के आने पर यह मामला शांत हुआ। तो ये तो नहीं पता चला कि आखिरकार ऐसा क्यों हुआ, लेकिन बताया जा रहा है कि डाइट पहुंचे शिक्षकों और अधिकारियों के बीच में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई और उसके बाद दोनों गुट आपस में भिड़ गए। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर, B S S C से डेयरी में एक सौ चालीस पदों पर होगी नियुक्ति, रिक्तियों का प्रस्ताव भेजा गया। जी आपको बता दें, डेयरी निदेशालय में विभाग ने करीब एक सौ चालीस पदों पर भर्ती के लिए इसका जो नियुक्ति है वो आगे प्रस्ताव भेज दिया है और इनमें तीस डेयरी फील्ड ऑफिसर और उनतीस पशुधन सहायक के पद शामिल है। प्रस्ताव पर जल्दी स्वीकृति मिल जाएगी तो आने वाले समय में नौकरियां आ ही जाएंगी। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। गोलियों की धड़धड़ाहट से गूंजा पटना, जमीन विवाद में दस राउंड फायरिंग, इलाके में दहशत। जी हां, राजधानी पटना में जमीन विवाद को लेकर जमकर फायरिंग हुई, दबंगों ने दस से पंद्रह राउंड फायरिंग कर दी। सबसे बड़ी बात, पुलिस के मुताबिक एक जमीन के दो दावेदार हैं जिसको लेकर विवाद हुआ था और एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के सामने इस प्रकार से फायरिंग करना शुरू कर दिया। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिहार में अब स्पीड ब्रेकर से बनेगी बिजली, जलेगी traffic light, N I T Patna को मिली सफलता। जी आपको बता देता हूं कि अब विभिन्न जगहों पर स्पीड ब्रेकर लगाकर बिजली का उत्पादन किया जाएगा, जिससे कम से कम जो स्ट्रीट लाइट होती है, जो वहां पे रोडों पे लगी लाइट है, उसके लिए बिजली तो बन जाएगी, ऐसा बताया गया। और आपको पता है स्पीड ब्रेकर लगेंगे तो उसके ऊपर गाड़ियां निकलेगी तो उससे ऑटोमेटिकली बिजली प्रोड्यूस हो पाएगी। इससे सबसे बड़ी बात है, एक तो प्रदूषण भी नहीं होगा और सस्ती बिजली भी बन जाएगी। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिहार में रोज छह सौ लोगों को काटते हैं कुत्ते, एक साल में दो लाख लोगों को काट लिया, बीस गुना बढ़ी है डॉग बाइट की घटनाएं। आपको बता दें बिहार के अंदर सबसे ज्यादा मामले कुत्ते काटने के देखने को मिल रहे हैं और सबसे बड़ी बात है जब कुत्ता काट लेता है तो उसके बाद एक रेबीज नाम की बीमारी भी फैल जाती है। और आपको बता दें इस बार सबसे बड़ी चीज़ देखने को मिली है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में इन कुत्तों के काटने की जो संख्या है वो लगभग नौ हज़ार आठ सौ नौ हो गई थी और वहीं पर इसे देखते देखते काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है संख्या और सच में ये कंट्रोल नहीं हो रही है। तो इसी के लिए कुछ ना कुछ कदम हो सकता है आने वाले समय में उठाए जाएंगे। चलिए उसी के साथ साथ अब बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर। पचास हजार का वांटेड कुंदन शाह गिरफ्तार, हाई प्रोफाइल लूट, बैंक डकैती का मास्टरमाइंड, जानते हैं क्या है उसकी हिस्ट्री। जी हां, अररिया जिले से भागलपुर के टॉप दस अपराधियों में शामिल होने वाले, जिस पर पचास हजार का वांटेड कुंदन शाह को गिरफ्तार किया गया है, जो हाई प्रोफाइल लूट और तीस लाख की बैंक डकैती का सबसे बड़ा मास्टरमाइंड रह चुका है। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड के रिजल्ट के बारे में जान लेते हैं। जी हां, बिहार बोर्ड की कक्षा दस और बारहवीं की परीक्षाएं तो संपन्न हो गई है और बताया जा रहा है कि अगले महीने आ सकता है इसका रिजल्ट। जी हां, सबसे बड़ी चीज देखने को मिल रही है कि बताया जा रहा है कि जो रिजल्ट का परिणाम है, जी हां, पिछले वर्ष के पैटर्न के हिसाब से देखें तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन की ओर से दोनों ही कक्षाओं का जो रिजल्ट है वो मार्च के तीसरे या चौथे सप्ताह में घोषित कर दिया गया था। तो उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार भी इतना जल्दी रिजल्ट देखने को। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। सोना चांदी की अंगूठी छोड़िए, अब खरीद लीजिए सैमसंग की स्मार्ट रिंग, दिल से लेकर नींद सबका ख्याल रखेगी। जी आपको बता दें कि सैमसंग कंपनी ने हाल ही में एक सबसे बड़ी गैलेक्सी रिंग को लॉन्च किया है और यह हेल्थ ट्रैकिंग स्मार्ट रिंग है। इस साल के अंत में लॉन्च होगी, जो नींद, हार्ट रेट और इन सबको ट्रैक कर सकेगी। आपके सामने स्क्रीन पर दिख रही है। क्या लगता है आपको ये कितना इफेक्टिव होगी या नहीं होगी, उसके लिए आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। और कहा जा रहा है कि इसे कोई भी ट्वेंटी फोर बाय सेवन पहन सकता है। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। खुशखबरी, बिहार के इस जिले से कटरा अयोध्या के लिए चलेगी स्पेशल ट्रेन, जानते हैं टाइमिंग और रूट। जी आपको बता देना चाहते हैं कि रामलला के दर्शन करने के लिए बेतैया से कटरा अयोध्या के लिए स्पेशल आस्था ट्रेनें शुरू होंगी, जो कि अट्ठाईस फरवरी को खुलेंगी। और इसके लिए बताया जा रहा है जो टाइमिंग है ट्रेन रात्रि ग्यारह बजे से लेकर बेतैया से खुलेगी, जो कटरा अयोध्या तक जाएगी। और इस ट्रेन के जाने वाले यात्रियों को अयोध्या का दर्शन कर एक मार्च को पुनः बेतैया लौट आएगी। तो ये थी आज की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बिहार की काम की खबरें। कैसी लगी आपको सारी की सारी बड़ी खबरें, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। मिलूंगा ऐसी अच्छी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। मैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हिंद, वंदे मातरम।